नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज के इस सेशन में मैं एक बहुत बढ़िया Pattern आपके लिए लेकर आया हूं जिसके अंदर 99% बच्चे बड़ा बनाते हैं, क्वेश्चन को बड़ा कर देते हैं। लगभग पढ़ाया भी हर जगह इसी तरीके से जाता है। आज जो मैं आपको अप्रोच देने वाला हूं एक SMART APPROACH है। SMART APPROACH का मतलब कोई ट्रिक या तुक्का नहीं है, एक लॉजिक है। हम क्या करते हैं, फॉर्मूला रट लेते हैं, फिर लिखते हैं, फिर मल्टीप्लाई करते हैं, फिर डिवाइड करते हैं, फिर आंसर आता है। अगली बार से इस तरीके का क्वेश्चन देखते ही आंसर आ जाएगा। पर ये बात ध्यान रखना जो मैं आज की क्लास में समझाने वाला हूं, इसलिए मैंने बोला 99% बच्चे इस Pattern को बड़ा बनाते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन मैं दिखा देता हूं आपको। एक क्वेश्चन ये है आपके सामने, एक क्वेश्चन ये है आपके सामने, दो क्वेश्चन है, ठीक है। इन दोनों क्वेश्चन को बच्चे बड़ा बना देते हैं। मैं बताता हूं आपको कैसे करना है। अब सबसे पहले इस तरीके के जब वो चीज देखते हैं ना, तो उनके दिमाग में सबसे पहली चीज आती है वो है फॉर्मूला जो उन्होंने पढ़ रखा होता है कि root x plus x plus infinity, ठीक है। यदि एक्स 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 से इंफिनिटी तक जा रहा है तो root four x plus one plus one by two, एक फॉर्मूला याद किया हुआ है उन्होंने, एक्स माइनस एक्स माइनस इस तरीके से इंफिनिटी तक जाता है एक्स माइनस, तो फॉर्मूला आ जाता है four x plus one minus one by two, ठीक है। ये पहला तरीका है उनका, ठीक है, जिससे मैक्सिमम बच्चे करते हैं। तो अब इसके अंदर वो क्या करते हैं, फॉर्मूले में वैल्यू डाली कि भाई ये तो चार अट्ठे बत्तीस और एक तैतीस आ जाएगा, रूट तैतीस प्लस एक बटा दो, फिर ऐसे ही यहां लिखते हैं रूट तैतीस माइनस एक बटा दो, ठीक है। अब इसे सॉल्व कर लेते हैं, तैतीस माइनस एक यानी बत्तीस आ गया और बत्तीस बटा चार यानी आठ आ गया, ये आंसर हो गया, ठीक है। ये है पहली अप्रोच जो मैक्सिमम बच्चे करते हैं, जो मैंने बोला 99% बच्चे इसके भरोसे बैठे हैं, ठीक है। अब हम क्या करने वाले हैं आप वो देखिए, जो मैं बताने वाला हूं कंप्लीटली लॉजिकल है और मुझे नहीं पता आप में से कितने बच्चों ने इस तरीके से बेस रखा है अपना, क्योंकि अब मेंस आने वाला है तो मैं चाहता हूं मैं आपको सारी वो बेहतरीन से बेहतरीन चीजें दूं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम स्मार्ट मूव क्या कर सकते हैं इसके अंदर, ध्यान से देखिएगा। अगर मैं बोलता हूं स्मार्ट मूव, SMART APPROACH क्या होगी, ठीक है, केवल बोलने से SMART APPROACH नहीं होती ना, चीज को समझना भी पड़ता है। एक फॉर्मूला हमने पढ़ा है, अगर आपको ध्यान हो, आप सभी ने पढ़ा है। मैं कभी भी आपसे बोलता हूं कि भाई अगर ये 30 प्लस 30 प्लस 30 इस तरीके से लिखा है तो बताओ क्या आंसर होगा। हर बच्चा छूटते ही बताया था सर 6 आंसर होगा। फिर मैं बोलता हूं अगर ये माइनस में होगा तो क्या आंसर होगा, हर बच्चा छूटते ही बता देता है कि सर अगर माइनस में होता है तो हम क्या करते हैं, छोटा नंबर यानी 5, दो नंबर ऐसे देखते हैं जिन्हें गुणा करके 30 बनता है, ठीक है, और वो भी लगातार। तो अगर प्लस की सीरीज होती है तो बड़ा नंबर आंसर कर देते हैं, माइनस की सीरीज होती है तो छोटा नंबर आंसर कर देते हैं, ठीक है। ये आप सभी ने पढ़ा है। मैं आपको इसका डेप्थ में वर्जन बताने वाला हूं। डेप्थ वर्जन यानी कि इसका बेसिकली आपको ध्यान क्या रखना होता है। अब भाई जैसे आपने ये लिखा, आपको पता है ध्यान क्या रखना होता है। ध्यान रखना होता है ये कि अगर x plus x plus x plus इस तरीके की चीज है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, दो नंबर ऐसे जिसे गुणा करके ये आए, मान लेते हैं एक m प्लस वन हो गया, एक m हो गया। डेप्थ नॉलेज ये है, जरूरी नहीं है कि वो इंटीजर हो, वो विदाउट इंटीजर भी हो सकता है। हम लोग केवल इंटीजर वाला पढ़ते हैं और ऐसे के लिए फॉर्मूला याद कर लेते हैं, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, दो नंबर ऐसे जिसे गुणा करके ये बने x, ठीक है। तो अगर प्लस वाली सीरीज है तो बड़ा नंबर आंसर आ जाता है यानी m प्लस वन, ठीक है। और अगर माइनस वाली सीरीज है तो छोटा नंबर आंसर हो जाता है यानी m, ठीक है। तो याद ये रखना होता है, हम केवल यहां पर झूलते रहते हैं 6 5 5 4, ये आता है क्वेश्चन और खुश हो जाते हैं। ये भी इसी पे ही है, पर हमने वो फॉर्मूला लगा दिया four x plus one plus one by two, क्योंकि वो आसान था, वो याद करके चले गए, उसमें लिखना पड़ेगा। अब जो अप्रोच मैंने बताई है उससे सीधा आंसर आएगा। आइए देखते हैं कैसे। देखिए 8 ऐसा नंबर है जो दो इंटीजर को गुणा करके नहीं आ सकता जिसमें एक का गैप हो, मैं इसे नहीं तोड़ पाऊंगा। परंतु मुझे ये तो पता है कि अगर प्लस की सीरीज है तो आंसर क्या होता है, m प्लस वन। यही तो हमने बोला, जब प्लस की सीरीज है तो m प्लस वन आंसर होता है, माइनस की सीरीज है तो m आंसर होता है। और m प्लस वन इंटू एम क्या है, m प्लस वन इंटू एम तो x है, यानी 8, 8 आंसर हो गया, ए ऑप्शन आंसर आ गया। कुछ भी सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। मैंने सिंपली ये देखा अगली बार से कि भाई दो नंबर की सीरीज है, प्लस माइनस की सीरीज है, ये भले ही वैसा नहीं था कि दो लगातार नंबर में टूट पाता, पर मुझे पता है इसका जो आंसर आने वाला है वो m प्लस वन आने वाला है।
क्योंकि ये माइनस की सीरीज है तो इसका जो आंसर आने वाला है वो m आने वाला है। अब ये जरूरी नहीं है कि m प्लस वन और m इंटीजर ही हो, वो रूट में भी हो सकते हैं, परंतु मेरे को क्या मतलब, मेरे को तो इनका प्रोडक्ट निकालना है और m प्लस वन इंटू m का प्रोडक्ट कितना आ जाएगा, वो तो यही होता है, ये जो नंबर होता है, इस नंबर के ही तो हम ऐसे लिखते हैं। तो आठ मेरा आंसर हो गया। इस पे मैं एक एग्जांपल और लेता हूं। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आया हुआ है एसएससी सीजीएल में, ये क्वेश्चन भी सीजीएल में आया हुआ है जो आपके सामने है। अब यहाँ पांच वाली सीरीज आ गई, फिर से मैं कहूंगा फॉर्मूला हम नहीं लगाएंगे, बात को समझिएगा ध्यान से। अगर इसका आंसर लिखना चाहे तो हम क्या लिखेंगे, m प्लस वन लिखेंगे जी, बिल्कुल लिखेंगे। बड़ा नंबर जो हम ले लेते हैं क्योंकि प्लस की सीरीज है, ये माइनस की सीरीज है तो मैं m ले लूंगा। अब मुझे क्या दिख रहा है, मुझे कहीं ना कहीं ये दिख रहा है x minus y x plus y, ऐसे करके चार ऑप्शन दे रखे हैं और मेरे को आंसर निकालना है। कहीं ना कहीं मैं ये देख पा रहा हूं कि x माइनस वाई वन आएगा, x माइनस वाई वन के बराबर है तो इसका मतलब क्या है, x माइनस वाई माइनस वन बराबर जीरो हो जाएगा, यानी सी ऑप्शन मेरा आंसर आ गया। और ये आपको लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मुझे पता है ना दिमाग में कि ये m प्लस वन है, ये m है, यानी इन दोनों में एक का अंतर है, इन दोनों में एक का अंतर है, इन दोनों में माइनस वन, इन दोनों का अंतर एक, सी ऑप्शन आंसर आ गया। कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है और बिल्कुल बेस से मारा है मैंने, क्योंकि आप लोग इंटीजर याद कर लेते हैं, दो नंबर ऐसे जो इंटीजर हो गुणा करके यहां दिख जाएं, वो एक लिमिटेड पार्ट है। आपको ध्यान रखना है ऐसे कि दो नंबर ऐसे जिनमें एक का गैप है, चाहे वो इंटीजर हो ना हो। एक नंबर m प्लस वन आंसर होगा जब प्लस की सीरीज होगी, m आंसर होगा जब माइनस की सीरीज होगी। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं सेशन आपको अच्छा लगा हो। दिल से लाइक करिएगा और कमेंट करिएगा अगर वाकई में कुछ सीखने को मिला हो। जय हिंद।